तो गाइज़ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप elabharthi पर जा कर के ई के वाई सी करते हैं और प्रॉब्लम ये आ रही है कि मोर्फो की लाइट जो है बिल्कुल भी नहीं जलती है, आप काफ़ी बार ट्राई करते हैं लेकिन जलती बिल्कुल भी नहीं है। तो आइए चलते हैं, पहले हम आपको लाइव करके दिखाते हैं क्या लाइट जलती है, और अगर लाइट नहीं जलती है तो उसका भी सॉल्यूशन आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले आपको गूगल में आ जाना है। ध्यान देना है फ्रेंड कि elabharthi पर जो भी काम होता है वो मोजिला फायरफॉक्स से ही होता है, गूगल क्रोम से बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि क्रोम जो है एप्लीकेशन वो आपको सिक्योर ऐप नहीं है, उस वहाँ से आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है, वहाँ से बिल्कुल भी काम नहीं होगा, क्योंकि गवर्नमेंट का जो भी गवर्नमेंट से जुड़ा जो भी काम होता है मोजिला फायरफॉक्स से ही होता है। और अगर, अगर आप C S C V L E हैं तो आपको कोई भी काम जो है मोजिला फायरफॉक्स से ही करना चाहिए। तो मैं वीडियो ज़्यादा अपना बड़ा नहीं करूँगा, लंबा नहीं करूँगा, इसलिए मैं आपको शॉर्ट में वीडियो बना के दिखा रहा हूँ और बता रहा हूँ। तो सिंपली फ्रेंड आपको यहाँ पर मोजिला फायरफॉक्स में आ जाना है, यहाँ पर elabharthi आपको टाइप करना है। तो जैसे ही elabharthi आप टाइप करिएगा, देख सकते हैं यहाँ पर इंटरफेस एक नया खुल करके आया। यहाँ पर सबसे पहला जो ऑप्शन है elabharthi का, यहाँ पे आपको सिंपली टिक कर देना है। तो जैसे ही फ्रेंड आप टिक करेंगे, एक नया पॉपअप यहाँ पर खुल करके सामने आ रहा है। देख सकते हैं यहाँ पर elabharthi का जो अपना वेबसाइट है वो यहाँ पर फ्रेंड पूरी तरीके से खुल चुका है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर तीन यहाँ पर इंटरफेस हैं, एक पहला, दूसरा, तीसरा। तो आपको फ्रेंड एक जानकारी बता देता हूँ मैं कि आपको ये जो पहला जो ऑप्शन है ये ब्लॉक डिस्ट्रिक्ट डिपार्टमेंट लॉगिन के लिए होता है, दूसरा और तीसरा सीएससी के लिए होता है। लेकिन आपको अगर केवाईसी करना है तो तीसरा नहीं, दूसरा वाला आपको ओपन करना है। तो आप जैसे ही दूसरा पर ओपन करेंगे उसके बाद आपको फिर यहाँ पर एक लॉगिन विथ डिजिटल सेवा कनेक्ट के साथ कनेक्ट करने के लिए आएगा। यहाँ पे आपको सिंपली टैप कर देना है। तो ये फ्रेंड यहाँ पर खुल रहा है। उसके बाद आपको फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हैं अपना डिजिटल सेवा कनेक्ट का जो भी आईडी आईडी पासवर्ड है वो आपको सिंपली यहाँ पर एंटर कर लेना है। मेरा यहाँ पर एंटर है पहले से, यहाँ पर कैप्चा कोड मैं जल्दी से भर लेता हूँ। तो यहाँ पे गाइस कैप्चा कोड भरने के बाद यहाँ पे साइन इन पर टिक कर लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा नेट का इशू हो रहा है। तो यहाँ फ्रेंड आपको इस तरह का इंटरफेस नया खुल करके सामने आएगा। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन है, बायोमेट्रिक फॉर elabharthi पेंशन और दूसरा है biometric for A I D S control. तो आपको पहले वाले ऑप्शन पर टिक कर लेना है। तो जैसे ही आप टिक करेंगे फ्रेंड तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है जिसके माध्यम से आप बेनिफिशरी को सर्च कर सकते हैं, कस्टमर को आप सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर अकाउंट है, आधार है, बेनिफिशरी आईडी है। तो मैं यहाँ पर आधार नंबर डाल करके सर्च कर लेता हूँ जल्दी से।
तो यहाँ पर देख सकते हैं गाइज, यहाँ पर जो है पहले से यहाँ पर डेमोग्राफिक ऑथेंटिकेटेड किया हुआ है, बट अभी पेमेंट नहीं किया हुआ। उसके लिए हमें गो फॉर बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन पर जाना पड़ेगा। यहाँ पे जैसे हम टिक करेंगे उसके बाद देख सकते हैं सारा डेटा खुल करके सामने आया। यहाँ पे आपको चेकआउट कर लेना है। यहाँ पर I the holder of Aadhaar hereby give my consent जो है इसे आपको चेकआउट कर लेना है। जैसे ही आप चेकआउट करेंगे उसके बाद देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पर जो है मैं रिफ्रेश डिवाइस करता हूँ, लेकिन यहाँ पर मॉर्फो का जो सिग्नल आना चाहिए यहाँ पर ग्रीन लाइट बिल्कुल भी नहीं जल रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आ रहा है लेकिन चला जा रहा है। तो सिंपली फ्रेंड इसे हम कैसे एक्टिवेट करेंगे वही आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यहाँ से फ्रेंड इसको सिंपली मिनिमाइज़ कर देना है। मिनिमाइज़ करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जाना है दिस पीसी में। आपको इस पीसी में जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर विंडोज़ सी का जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको सिंपली टैप कर देना है। जैसे आप टैप करेंगे इसमें आपको सर्च करना है Morpho Rd service. जैसे आप सर्च करेंगे उसके बाद यहाँ पर एक नीचे में ऑप्शन आएगा configure setting, C O N F I G S E double T I N G S. Configure setting में आपको जाना है, यहाँ पर सिंपली टैप करना है। जैसे ही आप टैप करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पर एक ऑप्शन है कम्युनिकेशन मोड। यहाँ पे बहुत सारा पॉपअप खुल करके सामने आएगा, लेकिन आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। लेकिन कम्युनिकेशन जो मोड है ये जीरो है। यहाँ पर आपको सिंपली यहाँ पर इसको बैक कर देना है, जीरो को हटा देना है। जीरो को हटा के फ्रेंड यहाँ पर आपको एक दबा देना है, एक एक दबाने के बाद सिंपली आपको यहाँ से जाना है और फाइल में, फाइल में जाने के बाद इसको सेव एज कर देना है। सेव एज करने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली आसानी से सेव कर देना है, यहाँ पर यस कर देना है। यस करने के बाद फ्रेंड आपको यहाँ से इसको बैक कर देना है, पूरा सिस्टम बैक। अब बैक करने के बाद फ्रेंड यहाँ से आपको टास्क बार में जाना है, जो सर्च बार है यहाँ पर आपको जाना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है गाइस सर्विस। तो यहाँ पे आप जैसे ही सर्विस में आप गए उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर इसको ओपन कर लेना है। ये ओपन होगा, सर्विस जैसे ही ओपन होगा तो इसमें आपको फ्रेंड Morpho Rd service आपको ढूंढ लेना है। यहाँ पर Morpho Rd service आप देख सकते हैं, यहाँ पर Morpho Rd service पे टिक कर, कर लिया हमने। उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पर लेफ्ट क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक रीस्टार्ट का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर कॉर्नर में साइड में, इसको यहाँ से सिंपली रीस्टार्ट कर लेना है आपको। अब यहाँ पर लिख के आ रहा है Windows is attempting to the start the following service on local computer. ये फ्रेंड आपका जो है डेटा कंप्लीट करेगा यहाँ से। अब ये धीरे धीरे जैसे ही फुल होगा तो देखते हैं इसके बाद क्या होता है। ये यहाँ से हमारा कंप्लीट हो गया। अब सिंपली हम यहाँ से इसको बैक कर जाते हैं। बैक करने के बाद हम यहाँ पर जाते हैं और देखते हैं कि क्या हमारा वो डिवाइस कनेक्ट हो हुआ या नहीं। अब देखते हैं यहाँ पर दोबारा से रिफ्रेश करते हैं इसको।
यहाँ पर हम रिफ्रेश कर दिए, थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते हैं। ऐसा करते हैं, इसको लॉग आउट कर देते हैं। लॉग आउट करके इसको दोबारा से देखते हैं हम क्या ये हुआ या नहीं हुआ। यहाँ पर जाते हैं, दूसरा ऑप्शन फिर से सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पे लॉगिन विद डिजिटल सेवा कनेक्ट, यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पर बायोमेट्रिक फॉर elabharthi पेंशन चयन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम अपना जल्दी से आधार नंबर डाल के सर्च कर लेते हैं। यहाँ पे जाते हैं गो फॉर बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन। यहाँ पर जाकर फ्रेंड इसे हम चेकआउट कर लेते हैं। चेक करने के बाद यहाँ पर रिफ्रेश डिवाइस पर क्लिक करेंगे। तो गाइस रेगुलर रिफ्रेश करते रहना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, जैसे रेगुलर रिफ्रेश करते रहे उसके बाद यहाँ पर जो है ग्रीन सिग्नल जल चुका है। तो उसके बाद फ्रेंड आप आसानी से यहाँ पर कोई दोनों में से एक सेलेक्ट कर लें, जो भी आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद कैप्चर बायोमेट्रिक डाटा आप जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद जो है आप देख सकते हैं बगल में मोर्फो है, जिसकी लाइट जो है पूरी तरीके से जल चुकी है। तो कुछ इस तरीके से फ्रेंड आप जो है अपने Rd service को, मोर्फो को एक्टिव कर पाएंगे। और तो वीडियो फ्रेंड अच्छी लगी हो मेरी तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा, ताकि मुझे भी मनोबल मिले और मैं आपके लिए और ऐसी ऐसी वीडियो लाता रहूं और आपका काम आसान करता रहूं। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय।